बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope so कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। मेरा नाम है फ़ातिमा और आप देख रहे हैं FM's Bawarchi Khana। Friends, आज रमज़ान स्पेशल में मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ बहुत ही आसान और मज़ेदार spring rolls की recipe. महंगाई के इस दौर में चिकन की कीमतें आसमान से बातें करती नज़र आती हैं, इसीलिए आज मैंने सब्जियों से spring roll बनाए हैं जो कि बहुत आसानी से बन भी जाते हैं और कम खर्चे के अंदर तैयार हो जाते हैं ढेर सारे roll. चलिए recipe स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक अदद खूबसूरत सी कढ़ाई में आपने थ्री टेबलस्पून कुकिंग ऑयल का शामिल करना है। फिर इसमें तीन अदद बड़े साइज़ की गाजर कद्दूकश करके डाल दें। दो अदद शिमला मिर्च बारीक बारीक कट करके शामिल कर दें। एक अदद बंद गोभी का फूल लें, उसको बारीक बारीक आपने कट कर लेना है, वो इसमें शामिल कर दें। आप अपनी पसंद की कोई सी भी सब्ज़ी इसमें डाल सकते हैं। ज़्यादा बनाना चाहते हैं ज़्यादा क्वांटिटी में डाल दें सब्ज़ियाँ, चाहें तो मटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे आज सिर्फ शिमला मिर्च, गाजर और बंद गोभी से आपको मज़ेदार से spring rolls बनाने का तरीका बताऊँगी। सो ऑयल के अंदर मैंने तीनों सब्ज़ियाँ डाल दी हैं। तेज़ आंच के ऊपर हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सब्जियों को आपने बिल्कुल गलाना नहीं है, सॉफ्ट नहीं करना है, इनको आपने क्रंची ही रहने देना है। हल्का सा बस आपने इनको स्टर फ्राई करना है। एक मिनट के लिए सब्जियों को स्टर फ्राई करने के बाद मैं इसमें मसाले डाल रही हूँ। एक छोटी चम्मच नमक का डाला है मैंने, हाफ़ टी स्पून इसमें गया है लाल मिर्च का पाउडर, एक छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्चें डाली हैं मैंने, एक छोटी चम्मच ही मैंने इसमें डाला है काली मिर्च का पाउडर, थ्री टेबल स्पून यानी कि तीन बड़े चम्मच इसमें जाएगा सोया सॉस का, थ्री टेबल स्पून ही मैं इसमें डालूंगी चिली सॉस। फिर इसमें मैं डालूंगी वन टेबल स्पून सफ़ेद सिरके का। सिरके के इस्तेमाल से सब्जियां ज़्यादा देर तक आप महफूज करके रख सकते हैं, तो आप रोल्स जो हैं उनको बना के दो से तीन माह तक इस्तेमाल कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। एंड that's it. ये सारी चीज़ें डाल के आपने इसको मिक्स करना है। Give it a good mix. तेज़ आंच के ऊपर आपने एक से दो मिनट के लिए सब्जियों को स्टर फ्राई करना है और उसके बाद आपने चूल्हे को बंद कर देना है। मेक श्योर कीजिएगा कि आपने सब्जियों के अंदर ज़्यादा ऑयल का इस्तेमाल नहीं करना। दूसरी चीज़ ये है, इनको हल्की आग पे नहीं पकाना, अदरवाइज़ सब्जियां पानी छोड़ देंगी और ये जो है सोगी हो जाएंगी। तो आपने इनको क्रंची ही रहने देना है। एक से दो मिनट स्टर फ्राई करने के बाद मैंने सब्जियों का चूल्हा बंद कर दिया है और सब्जियों को हमने अच्छे तरीके से ठंडा कर लेना है। मीनवाइल यहाँ पे मैं मैदे का ग्लू बना रही हूँ, जिसे हम कहते हैं समोसा ग्लू या roll ग्लू। तो यहाँ पे तकरीबन चार से पाँच चम्मच मैंने मैदे का इस्तेमाल किया है। इसमें मैं पानी डालूंगी और एक अदद घोल हम प्रिपेयर कर लेंगे। तो हमारी लई यानी कि समोसा ग्लू रेडी हो चुकी है।
फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लग रही है तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा और प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिएगा। यहाँ पे हमारी फिलिंग बहुत अच्छे से ठंडी हो चुकी है। फिलिंग ठंडी होगी तभी आपने रोल्स जो है उनको बनाना है। तो यहाँ पे रोल पट्टी मैंने ले ली है, आप बाज़ार से भी ले सकते हैं, घर में भी मैंने बनाना सिखाई हुई है। ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको लिंक मिल जाएगा, तो ज़रूर जाके वो रेसिपी भी देखिएगा। तो यहाँ पे आपने समोसा ग्लू जो है इसको अप्लाई कर देना है, रोल ग्लू, समोसा ग्लू, लई जो भी आप कहें अप्लाई कर दें तीनों तरफ और इस तरीके से फोल्ड कर दें। बहुत आसान तरीका मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, हर कोई बना सकता है, इवन बच्चों को भी अपने साथ इस एक्टिविटी में ज़रूर शामिल करें, उनको भी बहुत अच्छा लगेगा। तो ये आप देख सकते हैं, हल्के हाथ से आपने इसको रोल को फोल्ड कर देना है। अब लास्ट पे भी यहाँ पे आपने लगा देना है रोल ग्लू, समोसा ग्लू या लई। अच्छे से लगाने के बाद आपने इसको फोल्ड कर देना है ताकि ये स्टिक हो जाए और इसके अंदर से जो फिलिंग है वो बाहर ना निकले। तो ये आप देख सकते हैं रोल की शेप बन के रेडी हो चुकी है। आज की इस वीडियो में मैंने आप लोगों के साथ सबसे ज़्यादा आसान तरीका शेयर किया है रोल्स को फोल्ड करने का, प्लस जो फिलिंग की रेसिपी है वो सबसे ज़्यादा इजी है। आज से पहले इतनी आसान रेसिपी मैंने फिलिंग की आप लोगों के साथ शेयर नहीं की होगी, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंतहाई लजीज आपके spring rolls बनेंगे। अब यहाँ पे मीडियम गर्म ऑयल के अंदर आपने रोल्स को फ्राई कर लेना है। दरमियानी आंच के ऊपर फ्राई कीजिएगा, तेज़ आंच पे ना कीजिएगा। और दरमियानी आंच के ऊपर ही ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। तो बिल्कुल आपने इनको आहिस्ता आहिस्ता से इनकी साइड्स को चेंज करते जाना है। दोनों साइड्स पे जब गोल्डन ब्राउन कलर आ जाएगा तब आपने रोल्स को निकाल लेना है। इन रोल्स को आप बना के दो से तीन माह तक फ्रीज़र में फ्रीज़ करके रख सकते हैं। बच्चों को लंच बॉक्स में दें, Ramzan आने वाला है, Ramzan में बनाएं। और आज की ये रेसिपी स्पेशली Ramzan के हवाले से ही है। इसको आप मायो डिप के साथ, ग्रीन चटनी के साथ या केचप के साथ इंजॉय करें, आपको बहुत मज़े के लगेंगे। रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी ट्राई करें तो मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। सब बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं और इसको हम तोड़ते हैं। बहुत ही अच्छे से इसके अंदर स्टफिंग हुई हुई थी और बहुत ही ज़्यादा क्रंची वेजिटेबल्स थी, बिल्कुल सॉफ्ट नहीं थी, जिसकी वजह से इनका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा था। तो ये आप देख सकते हैं बाकी रोल्स भी मैंने बना लिए हैं। इनको ज़िप लॉक बैग में डाल के साइड पे इस तरीके से रखते जाएं। ज़िप लॉक बैग में डालें या एयर टाइट बॉक्स में डालें और इनको आप स्टोर कर दें, फ्रीज़ कर दें। दो से तीन माह तक आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ज़्यादा सारे बना के रख दें, Ramzan आने वाला है तो Ramzan में आपके लिए आसानी हो जाएगी। इसी के साथ वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चैनल पे न्यू है, वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। मैं मिलूंगी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिएगा इजाज़त। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।